आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जनवरी 2024 के सबसे महत्वपूर्ण currentaffairs. सबसे पहला सवाल है, भारत के पहले एआई सिटी के रूप में किस शहर को विकसित किया जा रहा है? इसका सही उत्तर है लखनऊ। दूसरा सवाल है, सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख बनकर इतिहास रचने वाली पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन सी हैं? इनका नाम है नीना सिंह। अगला सवाल है कि साल 2023 में विकीपीडिया पर सबसे ज़्यादा पढ़ा गया आर्टिकल कौन सा है? इसका सही उत्तर है चैट जीपीटी। अगला सवाल है, हाल ही में मिर्ज़ापुर की किस लड़की को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पहल का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? इसका नाम है पिंकी। अगला सवाल है, हाल ही में कौन सा देश विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया है? इसका सही उत्तर है भारत। भारत ने वित्त वर्ष 2023 में 125.32 मिलियन टन कच्चे स्टील और 121.29 मिलियन मीट्रिक टन स्टील उत्पादन कर भारत को कच्चे स्टील के क्षेत्र में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बना दिया है। अगला सवाल है कि हाल ही में किसने 2024 ब्रिक्स की अध्यक्षता संभाली है? इसका सही उत्तर है रूस। अच्छा, अभी आप सोच रहे होंगे कि आंसर सबका सामने ही क्यों है, सर हमें बताने का समय क्यों नहीं दे रहे? तो इसका कारण ये है कि सबसे पहले सही जवाब को सीधा सटीक जान लिया जाए, इससे कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा और दूसरा समय की बर्बादी नहीं होगी, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा फटाफट अंदाज में ही सवाल आपको मिलेंगे, समय बिल्कुल बर्बाद नहीं किया जाएगा। अगला सवाल है, हाल ही में 100 अरब डॉलर की संपत्ति रखने वाली पहली महिला कौन सी बनी है? तो इनका नाम है फ्रैंकोइस बेटनकोर्ट मेयर्स। तो बेटनकोर्ट मेयर्स के पास दुनिया की सबसे बड़ी सौंदर्य प्रसाधन निर्माता कंपनी लॉरियल में एक तिहाई हिस्सेदारी है। अगला सवाल है, चीफ आर्किटेक्ट राम मंदिर के कौन हैं, मुख्य वास्तुकार? इनका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा और इन्होंने ये डिज़ाइन 1988 में ही तैयार कर ली थी। इनके दो बेटे हैं, निखिल सोमपुरा और आशीष सोमपुरा, जो पेशे से आर्किटेक्ट हैं। अगला सवाल है, हाल ही में किस देश ने हिम तेंदुओं को राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? इसका सही जवाब है किर्गिस्तान। तो किर्गिस्तान ने वैश्विक हिम तेंदुआ एवं पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण कार्यक्रम G S L E P ये चला रहे हैं। अगला सवाल है, हाल ही में जी राम मोहन राव को किसका कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है सेबी। अगला सवाल, हाल ही में गैब्रियल अटल किस देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? इसका सही उत्तर है फ्रांस।
अगला सवाल है, एक लाख से कम आबादी की श्रेणी में छत्तीसगढ़ के किस शहर को द्वितीय पुरस्कार मिला है? इसका सही उत्तर है पाटन। तो छत्तीसगढ़ में रायपुर के पाटन, कुम्हारी और महासमुंद और आरंग को भी राष्ट्रीय अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल है, हाल ही में पंडित हरिराम द्विवेदी का निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये एक साहित्यकार थे। अगला सवाल है कि हाल ही में विलियम लाई किस देश के नए राष्ट्रपति बनाए हैं? इसका सही उत्तर है ताइवान। अगला सवाल है कि हाल ही में किस राज्य में देश की पहली स्वास्थ्य और स्वच्छ फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन किया गया है? ये किया गया है मध्य प्रदेश में। ये जो सवाल आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ये रोज़ाना हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर पूछे जाते हैं डेली क्विज़ के नाम से, और वहाँ आपको रोज़ का currentaffairs भी मिलता रहेगा, ज़रूर फॉलो करें। अगला सवाल है कि भारत में सबसे अधिक मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन इनमें से कौन सा है? न्यूक्लियर फ्यूल कौन सा है? इसका सही उत्तर है थोरियम। भारत के पास दुनिया के मुकाबले अड़सठ फीसदी ज़्यादा थोरियम का भंडार है। अगला सवाल है कि हाल ही में किस देश ने 22 जनवरी को हिंदू धर्मावलंबियों को दो घंटे की छुट्टी देने की घोषणा की? राम मंदिर के उद्घाटन पे दो घंटे की छुट्टी कौन से देश ने दिया? इसका सही उत्तर है मॉरिशस। अगला सवाल है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेढ़ सौ मैच खेलने वाले पहले पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर है रोहित शर्मा। अगला सवाल है कि भारत और किस देश की नौसेना का पहला द्विपक्षीय अभ्यास एक्स अयुत्य शुरू हुआ? इसका सही उत्तर है रॉयल थाई नौसेना आर टी एन, और ये आयोजन हुआ था 20 से लेके 23 दिसंबर 2023 तक। अगला सवाल है, हाल ही में भारत का नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बना है? तो इसका नाम है आर प्रज्ञानंद, और इन्होंने ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को भी हराने वाले हैं और वर्ल्ड चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतीय हैं। मैं यहाँ प्रश्नों का वाचन हिंदी में कर रहा हूँ, आप चाहें तो पॉज करके इंग्लिश वाला पढ़ सकते हैं। अगला सवाल कि हाल ही में सबसे मूल्यवान पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनी कौन सी बनी है? इसका सही उत्तर है एल I C. L I C ने एस बी आई को पीछे छोड़ते हुए ये मुकाम हासिल किया है। अगला सवाल है कि हाल ही में आई फोर्ब्स के रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? तो दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी बन चुकी है कुवैती दिनार। अगला सवाल है कि हाल ही में किस भारतीय निशानेबाज को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर है ईशा सिंह, और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने यह पुरस्कार उन्हें राष्ट्रपति भवन में आयोजित कार्यक्रम में दिया।
अगला सवाल है कि श्री राम मंदिर अयोध्या का निर्माण किस कंपनी ने किया है? इसका सही उत्तर है L and T Larsen and Toubro. अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य के मुख्य, पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है बिहार। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे और ये दो बार बिहार के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। हाल ही में किसे सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है जस्टिस प्रसन्ना बी वराले। इनकी नियुक्ति से पहले सुप्रीम कोर्ट के जज की संख्या 33 थी, जो अब 34 वापस से हो गई है। हाल ही में अरब सागर के ऊपर डेजर्ट नाइट नामक हवाई अभ्यास भारत, फ्रांस और किस अन्य देश के मध्य हुआ? यानी कि ये तीन देशों के मध्य होता है। तो इसका सही उत्तर है यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात। अगला सवाल है कि भारत में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यानों की ख्याति प्राप्त है? सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश और अंडमान निकोबार दोनों ही। जनवरी 2023 के आंकड़ों के हिसाब से मध्य प्रदेश और अंडमान निकोबार दोनों ही जगह नौ नौ नेशनल पार्क्स हैं। अगला सवाल है कि दुनिया के 10 सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में कौन दुनिया का सबसे रईस इंसान बन गए हैं? तो इसका सही उत्तर है बर्नार्ड अर्नोल्ट और ये एलन मस्क को पछाड़कर सबसे रईस इंसान बन गए हैं। ये लुई वितों के मालिक भी हैं। भारत के किस युवा बल्लेबाज ने सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो इनका नाम है तन्मय अग्रवाल और इन्होंने 26 जनवरी 2023 को कई रिकॉर्ड बनाए, जिसमें एक गेंदों में 300 रन बनाए हैं इन्होंने। आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।